सो, हमारे पिछले लेक्चर के अंदर हमने कवर किया था what are the essentials और basically the competency of the person entering into the contract, जिसमें हमने कैपेसिटी टू द पार्टी में major minor agreements with the minor हमने इसको पूरा डिटेल में कवर किया था। फिर हमने ये देखा था person with sound mind <coughs> sorry person with sound mind unsound mind ये वाला भी हमने प्रोविजन को चेक किया था कि अगर एक अनसाउंड माइंड का इंसान जब साउंड माइंड के स्टेट में होता है तो उसके साथ अगर आप कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो वो कॉन्ट्रैक्ट आपके लिए वैलिड होगा, और अगर उसके साथ आप कॉन्ट्रैक्ट मतलब नहीं करते, मतलब जब वो अनसाउंड माइंड में रहता है तब वो कॉन्ट्रैक्ट आपके लिए वैलिड नहीं होगा। जैसे एक patient in a lunatic system, पागल खाने में जो है, जो कि कभी-कभी साउंड माइंड का होता है तो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है जब वो साउंड माइंड का रहता है। इसी तरह से एक सेन इंसान, मतलब पागल इंसान नहीं, एक सही हट्टा खट्टा सही इंसान, मतलब physically fit, everything is fine, ये इंसान को फीवर हो गया, he is delirious from the fever और who was so drunk, मतलब कई बार ऐसा होता है ना, बुखार हो जाती है, आप बेहोशी की हालत में होते हैं, आपको कुछ रियलाइज नहीं होता, या फिर आपने ड्रिंक कर लिया और आप किसी टॉक्सिक सब्सटेंस के इन्फ्लुएंस में आ गए कि अब आपको ध्यान ही नहीं है आप कहाँ हो, आप क्या कर रहे हो, किससे बात कर रहे हो, क्या चीज़ है। तो ऐसे सिनेरियो के अंदर he is not in a position to understand the terms of the contract. देखो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और form a rational judgement as to the effect of his interest, such a contract cannot, you know, that cannot make that contract as valid. आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है कि अगर वो अनसाउंड माइंड का है तो प्रॉब्लम क्या है, because he cannot understand the terms of the contract और he can make a formal judgement. ये एक रादर रीजन है जिसकी वजह से हम बोलते हैं कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट होगा ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइड रहेगा, this is going to be void. ये वाला पार्ट हमने देखा था, मैंने आपको बोला था ये एग्जाम में भी आपको पूछा जाएगा। फिर डिस्क्वालीफाइड पर्सन्स के लिए भी हमने देखा था, एलियन फ्रेंड वाला केस आप देखना, एलियन फ्रेंड के साथ आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो, because यहाँ पर एलियन वर्ड का मतलब है फॉरेन टेरिटरी का, और एनिमी मतलब जिसके साथ हमारा वॉर चल रहा है, और जिसके साथ वॉर नहीं चल रहा वो हमारा फ्रेंड। अब आता है कॉन्सेप्ट आपके फ्री कंसेंट का। तो फ्री कंसेंट का कॉन्सेप्ट मैंने आपको पहले भी बताया था, section 13, section 14 and then you have section 15, 16, 17 and 18। तो ये बताता है कि फ्री कंसेंट क्या है, ये बताता है कि फ्री कंसेंट क्या नहीं है, और ये आपको बताता है coercion, undue influence, fraud and misrepresentation. इसके अलावा आपके पास आता है सेक्शन नंबर 19 जो बेसिकली ये बताता है कि what is the consequence of CUFM, जिसमें कि कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा वॉइडेबल। इसके बाद में हमने देखा था कि सेक्शन 20, 21 एंड 22 ये तीनों सेक्शंस आपके डील करते हैं मिस्टेक को।
So ये आपका ओवरऑल पूरा प्रोविजन है। Now let's go ahead और आप यहाँ पे देखिए कंसेंट का मतलब क्या होता है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कंसेंट का मतलब। So consent according to section 13 is what. हम कई बार बोलते हैं ना, देखो, बॉलीवुड मूवीज के अंदर भी हमने देखा, I think that Pink movie आपने देखा होगा जिसमें वो एक अमिताभ बच्चन का बहुत कॉमन डायलॉग है, no means no, right, no itself is a statement, उसको कुछ और एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है। तो वहाँ पर भी किस चीज का बात हो रहा था, there also he was talking about और he just mentioned about this thing only, consent. तो कंसेंट का सिंपल मतलब ये होता है कि आप अपनी मर्जी से किसी चीज को यस बोल रहे हो, आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, कोई दबाव आपके ऊपर नहीं डाला हुआ है, और आप अपने प्रेशर मतलब आप सोच समझ के यस बोल रहे हो, उसको हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, कंसेंट। इसके लिए यहाँ पर आपको एक टर्म बोला गया है कंसेंसस एड इडम। आप कैसे याद रखोगे, कंसेंट से आ जाता है कंसेंसस एड इडम, और कंसेंसस एड इडम का क्या मतलब है कि फ्री माइंड से आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो and also meeting of the same mind at the same sense at the same time. ये वाला चीज आपके लिए होना चाहिए कि आप दो लोग जो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहे हैं वो दोनों सेम चीज को ही समझ के वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो ये वाला रहेगा। देखो एक पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि आप सब यहाँ पर अडल्ट हो यहाँ पे, ठीक है, तो मैं एक चीज आपके साथ रख सकता हूँ। Let's say there is a boy, okay, और ऐसा आपने न्यूज में कई बार देखा होगा, there is a boy and there is a girl, okay, this boy promised to marry the girl and had a sexual relationship with this girl, okay, और let's say vice versa इस तरह से हो गया, एंड बाद में ये इंसान मना कर देता है कि मैं शादी नहीं करूँगा। Now this has been defined in the definition of rape. Why? Because when these two people were together, तो वो यहाँ पर क्या था, एक तरीके से इसको मिसरिप्रेजेंट किया जा रहा था कि देखो I am going to marry you, right, और बाद में जब नहीं किया तो ये फिर वो रेप के डेफिनेशन में आ गया। हालाँकि कंट्रोवर्शियल है, इसमें भी कई बार पॉइंट्स आपको मतलब अब ऑब्वियस सा बात है, जब भी क्रिमिनल केसेस मतलब कोर्ट में जब भी केस जाता है तो चीजें वैसे भी ट्विस्ट होती है, हंड्रेड परसेंट फैक्ट्स वहाँ पर बाहर नहीं आता, but yes this is one of the case where it happens, right. आप एक काम करना, अगर आप में से I don't know कौन से फोरम पे ये है, I think article 375 is this one movie, Richa Chadha and Akshaye Khanna, I think it's a very very good article 375 था, I don't know, I think, right.
हाँ सर, हाँ सर,
So Akshaye Khanna and Akshaye Khanna की it's a very very nice, मतलब उसमें पूरा लॉ का आपको वो प्रोविजन मिलेगा, just check this. So same चीज आप यहाँ पे देखो कि फ्री कंसेंट के अंदर दो ब्रॉड पॉइंट्स आपके निकल के आते हैं। एक तो क्या आता है कि आप किसी प्रेशर में नहीं हो, Free consent that you are not in a pressure, you are there with the free mind. एक तो ये पॉइंट आपके पास है। दूसरा फ्री कंसेंट में यहाँ पे क्या होता है कि आप सेम सेंस में बात कर रहे हो, you are talking about the same sense. Same sense का क्या मतलब है? एक कॉमन एग्जाम्पल जो हम शुरू से बार-बार ले रहे हैं, मेरे पास दो गाड़ी है, एक है BMW, ठीक है, और लेट्स से एक मेरे पास है होंडा। अब ऑब्वियस सा बात है BMW ज़्यादा एक्सपेंसिव होगा, होंडा सस्ता होगा। आपने मुझे बोला सर मैं आपकी गाड़ी खरीदना चाहता हूँ और मैं आपकी गाड़ी के लिए आपको 15 लाख रुपीस दूँगा। मैं बोला यार अच्छा है, ये इंसान मेरी होंडा कार को 15 लाख में खरीद रहा है, इस गाड़ी को मैंने खुद 22 लाख में खरीदा था, 7 लाख रुपए का डेप्रिसिएशन लग रहा है, बढ़िया है, वेरी गुड। आप खुश हो गए कि सर तो 15 लाख में BMW बेचने के लिए रेडी हो गए। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, the consent of both the parties is not free. Why? Because we are not meeting, the minds are not meeting. आप समझ रहे हो BMW, मैं बोल रहा हूँ होंडा। तो वो आजकल जैसे मीम नहीं चला हुआ है, you mean this, I mean this and we are not same bro, correct. तो ये आपके लिए हो जाता है फ्री कंसेंट, ठीक है। You thought this car, I thought this car, we are not same bro, okay. So यहाँ पर आपका फ्री कंसेंट नहीं है तो कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर आपका नहीं बनेगा। तो दो ब्रॉड पॉइंट्स आपको यहाँ पे याद रखना है। और यहाँ पर एक जो वर्ड आता है फ्री कंसेंट के लिए, उसको हम बोलते हैं कंसेंसस एड ईडम। और कंसेंसस एड ईडम का यही मतलब होता है मीटिंग ऑफ द माइंड्स। तो दो जने सेम चीज के बारे में बात कर रहे हैं और दोनों क्रिस्टल क्लियर है कि हम किस चीज के बारे में यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। जैसे कि आप एक देखो, और एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। आप लिंकन रोड पे एक रोड साइड स्टोर से नाइकी की टी शर्ट परचेज करते हो और वो आपको बोलता है भाई बिल्कुल ओरिजिनल है, ऐसा है वैसा है, ये है वो है। आप मुझे बताओ, क्या कल को आप केस फाइल कर सकते हो कोर्ट में कि इसने मुझे नाइकी का डुप्लीकेट टी शर्ट बेच दिया? Answer is no. Why? Because जब आप लिंकन रोड से एक रोड साइड स्टोर से नाइकी के टी शर्ट को खरीद रहे हो तो it is by default there is, you also know what you are purchasing, the other person also know what he is selling, there is proper consensus ad idem. लेकिन सपोज करो यही आप नाइकी के स्टोर में जाते हो और वहाँ से आप एक नाइकी की टी शर्ट परचेज करते हो जो आपको पता चलता है कि यार ये तो ओरिजिनल नहीं है, this is a first copy, then in that case आप क्या नाइकी के स्टोर वाले पे केस फाइल कर सकते हो? Answer is yes, because when you purchase the T shirt from the store, Meeting of the same mind था that this is original, आप भी ओरिजिनल समझ के ही खरीद रहे हो और सामने वाला भी ओरिजिनल समझ के ही आपको बेच रहा है। यहाँ पर आपको पता है वो ओरिजिनल नहीं, वो शॉपकीपर जो मर्जी बोले कुछ भी बोले, बट आपको भी पता है this is not original. So आप भी जब परचेस करते हो तो you also bargain and you also pay the same way like you are paying for a road side T shirt. जैसे नाइकी के स्टोर में आप जाके परचेस करोगे तो हो सकता है आपको एक टी शर्ट वहाँ पे 2500 का मिले, यही लिंकन रोड में आप 500 रुपीज का परचेस करोगे तो आपको भी पता है 500 में नाइकी का टी शर्ट आपको अगर मिल रहा है तो definitely this is what consensus ad idem नहीं है, because आपको पता है कि ये ओरिजिनल नहीं है और यहाँ पे वो ओरिजिनल है। तो अगर स्टोर में आपको कोई डुप्लीकेट प्रोडक्ट मिल गया तो डेफिनेटली आप केस फाइल कर सकते हो ये बोलते हुए that consensus ad idem नहीं था। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है टू पर्सन्स, ये देखो two persons said to have consent when they agree upon the same thing in the same sense. इसको हम क्या बोलते हैं कि यहाँ पर दो लोगों के बीच में कंसेंट आ गया है। So parties are said to have consented when they not only agree, देखो when they not only agree upon the same thing but also upon that thing in the same sense. The same thing should be understood with respect to the whole content of the agreement. Okay, and consequently when the parties to the contract make some fundamental error, देखो इसीलिए जब parties to the contract when they make some fundamental error as to the nature of the transaction or as to the person dealt with or as the subject matter of the agreement, it cannot be said that they have agreed upon the same thing in the same sense. क्योंकि यहाँ पर आपका कंसेंट ही अलग था, आप कुछ तो अभी जो कार वाला एग्जाम्पल दिया था वो फिट बिल्कुल इस वाले पॉइंट पे होता है। And if they do not agree in the same sense, there cannot be a consent and a contract cannot arise in the absence of consent. तो कोई कंसेंट नहीं, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं, ठीक। फिर देखिए, if two persons enter into an apparent contract concerning a particular person or ship and it turns out that each of them was misled, ये देख रहे हैं, by similarity of the name, each of them were misled by the similarity of the name and had a different person or ship in his mind, then there is no contract, right? Same wala point, because again there is no ad idem. Ad idem means of the same mind. So consensus meeting of the same mind, consensus ad idem. Adding ambiguity, ambiguity यानी कि confusion in the terms of an agreement or an error as to the nature of any transaction or as to the subject matter of any agreement may prevent the formation of any contract on the ground of absence of the consent. तो अगेन आपका जो टर्म्स ऑफ द अग्रीमेंट है उसमें कंफ्यूजन है, किसी चीज का क्लैरिटी नहीं है, तो उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, there can be, uh, basically आपका जो कंसेंसस एड इडम है वो नहीं रहेगा। हम बोलेंगे ये meeting of the same mind नहीं हुआ है तो ये कंसेंट आपका गया। So in the case of fundamental error there really no consent, and whereas in the case of mistake there is no real consent, right? So ये दोनों पॉइंट आपके लिए यहाँ पर आ जाता है। अब आप अगर देखो, सो ये जो पॉइंट आपको दिया है, only free consent is necessary for the validity of a contract. अब इसका क्या मतलब है, वो आपको बता रहा है consent can be free, consent can not be free. मैं 10 लाख की घड़ी आपको 100 रुपए में बेच रहा हूँ, मुझे भी पता है मैं क्या कर रहा हूँ, लेकिन मेरा कंसेंट फ्री नहीं है, फिर भी मैं आपको बेच रहा हूँ। क्यों फ्री नहीं है? Because आपने मेरे सिर पे बंदूक लगा के रखा हुआ है। तो ऐसे सिनेरियोज भी यहाँ पर आते। तो फ्री कॉन्ट्रैक्ट, मतलब कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए आपका कंसेंट क्या होना चाहिए, फ्री होना चाहिए। अब सेक्शन 14 जो है, ये था सेक्शन 13 जो बताता है what is free consent. Section 14 बताता है कि क्या फ्री कंसेंट नहीं है। तो यहाँ पर वो बता रहा है कि कंसेंट फ्री नहीं होता है due to coercion, due to undue influence, due to fraud, due to misrepresentation और ड्यू टू मिस्टेक। तो ये आपके रीजंस यहाँ पर पूरे बताए हुए। तो इन सब की वजह से हम बोलेंगे कंसेंट फ्री नहीं है, जिसमें इन चार की वजह से आपका कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है वॉइडेबल और यहां पर आपका कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है वॉइड। ठीक है, अब देखते हैं हम कोअर्शन के बारे में। अब कोअर्शन के बारे में जब आप पढ़ते हो तो आपको दो तीन चीजें यहाँ पे पता होनी चाहिए, बस वो आपका मेन पोर्शन होगा आपके आंसर का, कि जब भी आप कोअर्शन की बात करते हो, आप कब बोलोगे कोअर्शन लग गया या कब आप बोलोगे यहाँ पे कोअर्शन था। कोअर्शन के अंदर you do this thing, एक तो इंडियन पीनल कोड आप याद रखना, आइदर you are committing और you are threatening to commit. ठीक है, क्या any act which is forbidden by the Indian Penal Code. Classic point, आप सबने सिंघम मूवी देखा है, सिंघम मूवी में आप वो देखो जयकांत शिगरे कॉल करके क्या बोलता है, तू अपना वो प्रॉपर्टी को बेच दे, you know उसको प्रॉपर्टी पेपर पे साइन कर दे, नहीं तो ये हो जाएगा, नहीं तो वो हो जाएगा, तेरे और जो बच्चे हैं उनको मैं उड़ा दूंगा, मरना तो तेरे को था लेकिन तेरा बेटा ट्रक के नीचे आ गया, अब अगर तू नहीं मानेगा, सो ऑल those things. तो आप बेसिकली क्या कर रहे हो, धमकी देना, मर्डर के लिए धमकी देना, या बोलना मैं आपको किडनैप कर लूंगा, ये सब कर लूंगा, कुछ भी इस तरह से करके, या तो आप कर रहे हो ये काम आप कर रहे हो, या फिर आप थ्रेट कर रहे हो कि ऐसा एक्ट हो जाए which is forbidden by the Indian Penal Code, तो यहां पर क्या आ जाएगा, कोअर्शन आ जाएगा। ध्यान रखना इसमें सुसाइड करने की धमकी देना भी इंडियन पीनल कोड के अंदर फॉरबिडन है। सर इंडियन पीनल कोड क्या है? इंडियन पीनल कोड एक बेसिकली लिस्ट है जिसमें बताया गया कि ये ये चीजें आपके क्रिमिनल एक्टिविटीज के अंदर निकलते हैं। तो जो हम बोलते हैं ना 420, 420, तो fraud is 420 is from the Indian Penal Code. तो इंडियन पीनल कोड में अगर आप क्लॉज 420 देखोगे तो 420 आपको बेसिकली बताता है कि जब आप किसी के साथ फ्रॉड कर रहे हो तो बोलते हैं ना 420 किया, तो वो यहाँ पर रहता है। और हिंदी मूवीज के अंदर भी आप अगर देखते हो जो बोलते हैं दफा 302, 310, ये लगा, ये लगा, वो लगा, तो ये सब कहाँ पर है आपके, ये सब आपके इंडियन पीनल कोड के अंदर है। सो कमिटिंग और threatening to commit any act which is forbidden by the Indian Penal Code, this amounts to coercion. दूसरा आ जाता है अनलॉफुल डिटेनिंग और even threatening to detain, okay, any property to the prejudice of the person, whatever. तो यहाँ पर भी क्या बात हो रहा है कि मैं किसी इंसान को बोल रहा हूँ कि यार मैं किडनैप कर लूंगा, या मैं उसको एक्चुअल में किडनैप कर रहा हूँ, या उसकी किसी प्रॉपर्टी को मैं किडनैप करके बैठ गया हूँ, ठीक है, और मैं बोल रहा हूँ पहले साइन कर, नहीं तो मैं ये सपोज कर उसकी गाड़ी को मैं ले गया, मैं बोला साइन कर नहीं तो गाड़ी को खाई में घेर दूंगा। अब गाड़ी के साथ उस बंदे की बहुत सारी फीलिंग्स अटैच्ड है, let's say उसकी पहली का, कमाई की गाड़ी थी या गाड़ी बहुत एक्सपेंसिव था वैसे भी, तो ये सारे पॉइंट्स के अंदर भी क्या आ जाएगा, कोअर्शन आ गया यहाँ पे। Then ये सब आप क्यों कर रहे हो, ये सब आप इसलिए कर रहे हो so that the other person enters into an agreement with you, right, with an intention of causing any person to enter into an agreement. तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, this is coercion. अब आपको ये ध्यान रखना है ये वाले पॉइंट को, इसके ऊपर हो सकता है आपको क्वेश्चन मिल जाए। ये कोई फर्क नहीं पड़ता कि जिस जगह पे आपने कोअर्शन किया वहां पर इंडियन पीनल कोड एप्लीकेबल है या नहीं। अब सपोज करो आप आसाम के साइड देखो, ठीक है, अगर आप इस तरह से देखो आसाम की तरफ, तो आसाम का एक बॉर्डर है बांग्लादेश के साथ, करेक्ट। अगर आप आसाम को देखो, स्पेलिंग गलत हो गया, अगर आप आसाम को देखो तो आसाम का नीचे की तरफ जो बॉर्डर है साउथ ऑफ आसाम, यहाँ पर बॉर्डर है उसका बांग्लादेश के साथ, करेक्ट। और अगर आप अपर पार्ट में देखो तो यहाँ पर उसका बॉर्डर है भूटान के साथ। अब सपोज करो <clears throat> दो लोग हैं ए एंड बी, ठीक है, ए एंड बी यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करते हैं, ठीक है, ए और बी यहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करते हैं। अच्छा, लेकिन ये कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करने के लिए सपोज करो ये लोग ऐसे ही घूमते घूमते भूटान पहुंच गए और भूटान में एट गन पॉइंट ए ने बी को बोला कॉन्ट्रैक्ट साइन कर, नहीं तो मैं यहीं पे तेरी गोली से उड़ा दूंगा तेरे को ना। अब टेक्निकली अगर आप देखो यहाँ पर इंडियन पीनल कोड एप्लीकेबल नहीं है, बांग्लादेश में इंडियन पीनल कोड एप्लीकेबल नहीं है। Indian Penal Code is applicable only at Assam, right, because that's the part of India. पर ये जो कॉन्ट्रैक्ट जो इन्होंने भूटान में एग्जीक्यूट किया, या let's say यही सेम कॉन्ट्रैक्ट अगर ये बांग्लादेश में एग्जीक्यूट करते हैं, क्या तब भी ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल होगा? आंसर is yes, because ये कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कहाँ पर एंटर हो रहा है और वहाँ पर इंडियन पीनल कोड एप्लीकेबल है या नहीं है। हो सकता है भूटान के अंदर इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट अलाउड हो कि गन पॉइंट पे अगर आप कॉन्ट्रैक्ट में किसी के साथ एंटर करवा रहे हो, it's allowed, there is no problem in that, but it will not make any impact as far as the contracts which are और which is to be executed in India. तो सपोज करो असम में इसकी एक प्रॉपर्टी थी जो इधर से इधर बेचा जाना था या खरीदा जाना था, what ever the contract was, और उन्होंने भूटान में जाके इस तरह से कॉन्ट्रैक्ट किया और बोला कि चलो मैं इंडिया में जाके आपको ये प्रॉपर्टी बेच दूँगा या ऐसे कर दूँगा, तो अगेन not allowed. और एक एग्जाम्पल अगर आपको मैं दूँ, there are two NRIs in USA, so NRI A and NRI B, both of them have their natives in Punjab, let's say Punjab, Gujarat, कहीं पर भी इंडिया के अंदर है। तो यहाँ पर एनआरआई ए की एक बहुत बड़ी हवेली है, एनआरआई बी क्या करता है, यहाँ पर गन पॉइंट पे इससे कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाता है और बोलता है तेरी ये जो हवेली है ना, पंजाब में जो तेरी हवेली है, ये हवेली एक काम कर मेरे नाम पे कर दे, ठीक है, नहीं करेगा तो मैं यही तेरे को पूरे परिवार सहित उड़ा दूँगा, ठीक है। अब एनआरआई ए इस कॉन्ट्रैक्ट को साइन कर देता है and the property gets transfer to NRI B. क्या आप मुझे बताओ कोई प्रॉब्लम है इस कॉन्ट्रैक्ट में? आंसर is yes, because यहाँ पर कोअर्शन अप्लाई हुआ है। लेकिन सर कोअर्शन तो यूएसए के अंदर अप्लाई हुआ है, क्या फर्क पड़ता है? देखो कोअर्शन यूएसए में अप्लाई हुआ हो, वहाँ पर इंडियन पीनल कोड भले ही एप्लीकेबल नहीं हो, बट स्टिल ये एक वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट ही होगा और इंडियन पीनल कोड भले ही वहाँ पे नहीं लगे, still this contract can not be enforced in India. आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन पे अटेम्प्ट करके ये पॉइंट आपको समझा कि नहीं, क्या ये पॉइंट आपको समझ में आया या नहीं?
हाँ sir.
Okay okay, fair enough. तो फिर हम यहाँ पर देखते हैं, तो कोअर्शन के लिए बस आपको ये चार पॉइंट्स ही ब्रॉडली याद रखने हैं। एक तो क्या, इंडियन पीनल कोड, ठीक है, कमिट और कमिटिंग और थ्रेटनिंग टू कमिट और अनलॉफुल डिटेनिंग और threatening to detain any property. और ये आप क्यों कर रहे हो, ये दोनों आप क्यों कर रहे हो? Because आपका इंटेंशन है कि सामने वाली पार्टी आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर जाए, और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जहाँ पर आपने कोअर्शन किया, ठीक है, वो जगह पे इंडियन पीनल कोड एप्लीकेबल है या नहीं, it doesn't matter. तो ये आप देख लेना, यूएसए एनआरआई, ठीक है, ये वाला एग्जाम्पल। अब देखिए यहाँ पर आपके पास आता है कि इफेक्ट ऑफ कोअर्शन क्या रहेगा। कोअर्शन के थ्रू अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर लिया तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट होगा ये हो जाएगा voidable. So the contract which is induced by coercion is voidable. But कौन इसको वॉइडेबल करेगा?
Voidable, it will be voidable at the option of the party whose consent was so obtained. तो जिसकी कनपट्टी पे आपने बंदूक रखा, टेक्निकली लॉ उसको बोलेगा कि तुम बताओ, तुम्हारे ऊपर अब कोई प्रेशर नहीं है, कानून आपकी रक्षा करेगा, आप पहले मुझे ये बात बताओ कि क्या आप ये कॉन्ट्रैक्ट के साथ अभी आगे जाना चाहते हो या आप इस कॉन्ट्रैक्ट के साथ आगे नहीं जाना चाहते। तो अगर आप बोलो कि नहीं मुझे इस कॉन्ट्रैक्ट के साथ आगे नहीं जाना, प्रिज्यूमिंग कि आपका और मेरा कॉन्ट्रैक्ट हुआ और मैंने आपके ऊपर कोअर्शन किया, आपने कोर्ट में जाके प्रूव कर दिया कि मैंने आपके ऊपर कोअर्शन किया था, now the court will ask you आप क्या चाहते हो कि ये कॉन्ट्रैक्ट आप आगे एग्जीक्यूट करो या आप ये एग्जीक्यूट नहीं करो। तो अगर आपने बोल दिया हाँ मुझे ये कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट नहीं करना है, तो इन that case आपके लिए क्या हो जाएगा, ये you will be given complete freedom कि आप इस कॉन्ट्रैक्ट से निकल सकते हो। और कल को आप बोलो कि नहीं मुझे इस कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट करना है, और फिर मैं बोलूँ नहीं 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 मेरा मन नहीं, आप मूड बदल गया, तो कोर्ट बोलेगा मूड बदलने से नहीं होगा, जब बंदूक लेकर हीरो बन रहे थे तब तो आपका मूड नहीं बदला था, अब आराम से बैठो, क्योंकि इस पार्टी ने बोल दिया है कि वो इस कॉन्ट्रैक्ट के साथ आगे जाना चाहता है तो जाना चाहता है। तो बेसिकली वो अरशद वारसी मुंबई मुन्ना भाई एमबीबीएस वाले की तरह जाएगा, भाई ने बोला कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट करने का मतलब करने का, सिंपल। तो ये वाला पॉइंट हो जाता है। So it is voidable at the option of the parties whose consent was so obtained through coercion. Now, as a consequence of the rescission of a voidable contract, देखो रिसेशन का क्या मतलब होता है, कैंसलेशन, ठीक है। Rescission of a voidable contract is, rescission means cancellation. तो अगर आप कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर देते हो, ठीक है, in that case the party who is rescinding a void contract should, if any benefit has been received. तो बेसिकली जब आपने कॉन्ट्रैक्ट को रिसाइन कर दिया तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो गया, now it is no longer enforceable. So अब यहाँ पर क्या होगा कि अगर आपको कोई बेनिफिट मिला है तो आपको उस बेनिफिट को रिस्टोर करना होगा। Let's say मैंने कोअर्शन करके आपको आ, अपनी गाड़ी बेचने को मजबूर कर दिया था और उसके बदले मैंने आपको पैसे पकड़ा दिए थे। आपकी दस लाख की गाड़ी थी, मैंने आपको let's say पचास हजार रुपए पे किए थे और आपको मैंने बोला था आप अपनी गाड़ी पचास हजार में बेचो। ना कोई भी सेन इंसान दस लाख की गाड़ी अज्यूम करते हैं नई गाड़ी है, ठीक है, दो तीन महीने हुए हैं, अच्छी कंडीशन में है, वो पचास हजार रुपए में नहीं बेचेगा। लेकिन मैंने फिर भी आपको बोला कि नहीं आपको बेचना पड़ेगा और आपने बेच दिया। कल को आप कोर्ट में जाके ये प्रूव कर दो कि आनंद सर ने मेरे कनपट्टी पे बंदूक रखा हुआ था और मुझसे जबरदस्ती ये गाड़ी खरीदवाया। इन that scenario ये पचास हजार रुपए, मतलब ऑफ कोर्स गाड़ी तो आपके पास जाएगा ही जाएगा, क्योंकि कोर्ट आपसे पूछेगा कि आप ये कॉन्ट्रैक्ट के साथ आगे जाना चाहते हो या नहीं जाना चाहते हैं। कल को आप बोलो नहीं नहीं ठीक है कोई बात नहीं, आनंद सर ने ले लिया ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है, तब तो बात अलग है। लेकिन अगर आपने कोर्ट में ये बोला कि नहीं मुझे ये गाड़ी मुझे वापस चाहिए, मुझे ये गाड़ी मतलब मेरे को नहीं बेचना इस गाड़ी को। तो कोर्ट क्या बोलेगा, ठीक है आनंद तुम इनकी गाड़ी इनको रिटर्न करो, पर at the same time court आपको ये भी बोलेगा कि ये देखो ये जो आनंद सर से आपको पचास हजार रुपए मिले हैं इसको भी आप रिफंड करो। मतलब you can not keep fifty thousand rupees also and you can not keep the car also, दोनों चीज आप नहीं कर सकते। So if a person to whom money has been paid or anything has been delivered under the coercion, it must be repaid or it must be returned. Section 71 ये आपका वापस से क्या आता है, this is your same quasi contract के अंदर रहता है, ठीक है। Now where a husband obtains a release deed from his wife and son under threatening to commit suicide, तो हस्बैंड वाइफ को ये बोल रहा है कि यार देखो मेरी बात मान जाओ नहीं तो मैं सुसाइड कमिट कर लूंगा, और फिर उनसे कॉन्ट्रैक्ट को एंटर करवा लेते हैं। तो यहाँ पर ये कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा voidable. Why? Because suicide is forbidden by the Indian Penal Code. Simple सा पॉइंट, ठीक। फिर देखिए आ जाता है नेक्स्ट आपके पास अनड्यू इन्फ्लुएंस। अनड्यू इन्फ्लुएंस को हिट करने से पहले आप मुझे बताओ क्या कोअर्शन आप लोगों को क्लियर हुआ कि नहीं? क्या कोअर्शन हुआ?
हाँ सर।
ओके, कोअर्शन अगर क्लियर हुआ तो let's go ahead and start with the topic of undue influence. अब देखो अनड्यू इन्फ्लुएंस में दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। Let me put a blank slide, ठीक है, आपको लगे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। देखो जब हम बात करते हैं अनड्यू इन्फ्लुएंस के लिए, सॉरी, देखिए अनड्यू इन्फ्लुएंस के लिए एक चीज इंपॉर्टेंट है। In case of undue influence definitely contract की बात हो रही है तो दो लोग होंगे, एक इंसान दूसरा इंसान। अच्छा, अब मैं जानबूझ के एक इंसान को ऊपर की तरफ बना रहा हूं और दूसरे इंसान को थोड़ा सा नीचे की तरफ यहाँ पे बना रहा हूं। There are two persons, एक यहाँ है दूसरा यहाँ है। अब इसका रीजन क्या है आप ये देखो, there are two parties in the contract, one party is in the position to influence the will of the other person, right? This person is in a position to influence the will. So let's say A. A is in a position to influence the will of B. इसका क्या मतलब हुआ कि B ना चाहते हुए भी, ठीक है, A को मना नहीं कर पाएगा और उसको यस बोल देगा। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, अनड्यू इन्फ्लुएंस है। अब आप बोलोगे बी सर गधा है, वो ए को मना क्यों नहीं कर सकता? आप संदीप माहेश्वरी सुन के आ जाओ, motivational, you can do it, nothing is impossible, right. और भी ऐसे वीडियोस आप देख के आ जाओ मोटिवेशन वाले, कौन तेरे को रोकता है मैं भी देखता हूँ, ठीक है, सिंघम टाइप मूवीज देख के। तो यहाँ पर सिनेरियो देखो, इन दोनों के बीच में एक रिलेशनशिप है। अब रिलेशनशिप में आप ऐसे मत बोलना कि okay, uh, Karan Johar student of the year relationship, वैसा नहीं। We are talking about the relationship which can be, let's say there is a relationship of a doctor and a patient. There can be a relationship of, let's say, your employer, right? Employer, and there can be relationship of the employee. There can be relationship of, let's say, a teacher and a student, right? किसी भी तरह का रिलेशनशिप यहाँ पे हो सकता है, बट ये चीज ध्यान रखना, देखो डॉक्टर पेशेंट के रिलेशनशिप में कौन इन्फ्लुएंस कर सकता है? डॉक्टर इन्फ्लुएंस कर सकता है। कल को डॉक्टर बोलेगा कि नहीं ये तो ऐसे ही होना है, तो पेशेंट नहीं चाहते हुए भी बोलेगा हाँ भाई ठीक है, ठीक है। This year March my father had undergone a bypass, major bypass surgery. अब डॉक्टर ने जो जो बोला, हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं था, we said okay sir, ठीक है। डॉक्टर ने बोला नहीं ये ऐसे लगेगा, ठीक है भाई, इसके इतने पैसे लगेंगे, ठीक है भाई, उसके इतने लगेंगे, ठीक है भाई। You are not in a position to say no to them, right? So you say yes. Same way employer employee के अंदर भी काफी हद तक, हाँ ऑफ कोर्स मैं ये नहीं बोलता हूँ हर समय ही आप यस बोलोगे। कल को अगर कुछ ऐसा अनयूजुअल डिमांड हो जाता तो ऑब्वियसली हम लोग डॉक्टर को प्रोटेस्ट करते हैं और बोलते हैं कि no this is unreasonable. But काफी हद तक अगर आप देखो तो यहाँ पर doctor is in a position to influence the will of the patient. Take for example, doctor अगर चाहता तो वो ये बोल देता कि नहीं इस ऑपरेशन के बाद में आपको इतने इतने चेकअप्स कराने होंगे, ये करवाना होगा, ऐसे रहेगा वैसे रहेगा। तो you are not in a position to say no, भाई डॉक्टर ने बोला है तो करवाना है तो करवाना पड़ेगा, simple. Same way employer employee में भी ऐसा होता है, एम्प्लॉय मना नहीं कर सकता। आज आप देखो इतनी तेज बारिश हो रही है, ठीक है, और जब भी इस तरह से तेज बारिश होती है पानी में फ्लडेड रहता है, बॉस अगर बोल दे ऑफिस आना है तो आप ये नहीं बोल सकते पानी भरा हुआ है मैं कैसे आऊंगा। बॉस बोलेगा तैर के आप, मेरे को क्या, तेरे को आना है। तो you can not say no. Of course you can say भाई मेरा सेल्फ रिस्पेक्ट है, आई रिजाइन, बट काफी हद तक आप यहाँ पर देखो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। टीचर और स्टूडेंट का तो मैं क्या बताऊं, टीचर ने यहाँ पे स्टूडेंट को बोला बात मान नहीं तो फेल कर दूंगा, तो स्टूडेंट <laughs> आराम से झक मार के बोलेगा अच्छा ठीक है सर आप जैसे बोलते हो I I do that, right. तो यहाँ पर वैसे रहता है। तो आपको शायद अब एक आइडिया लग गया होगा कि अनड्यू इन्फ्लुएंस में दो लोग जो है वो कौन है। दो लोग ऐसे हैं जिसमें एक party is in a position, one party is in a position to influence the will of the other. And इस केस में क्या हो रहा है, जैसे इस केस में A is in a position to influence the will of B. Now what is happening, A B को कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करवाता है, ए बी को कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करवाता है और इससे बेनिफिट किसको हो रहा है? बेनिफिट हो रहा है ए को, which is giving benefit to A. A और बी दोनों कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करते हैं और इस कॉन्ट्रैक्ट में बेनिफिट किसको हो रहा है? ए को हो रहा है। इस केस में हम क्या बोलेंगे कि यार, और ए को बेनिफिट हो रहा है मतलब ओनली ए, इस तरह का बेनिफिट हो रहा है, या ए को कुछ अनड्यू एडवांटेज मिल रहा है, तो इस केस में हम क्या बोलेंगे कि यार ए ने अनड्यू इन्फ्लुएंस किया है बी को। यहाँ पर आप ऐसे भी एग्जांपल ले लो जैसे कि लैंडलॉर्ड और यहाँ पे टीनेंट, इधर भी हो जाता है, ठीक है, लैंडलॉर्ड एंड टीनेंट। आप चेक करना, I forgot the place, this is in Gurgaon. वहाँ पर मतलब वो आप एक रिपोर्ट देखना, कभी गूगल पे आपको, यूट्यूब पे आपको मिलेगा, रवीश की रिपोर्ट आप चेक करना। I will tell you, वो रिपोर्ट देखकर मतलब आपको एक बार नींद नहीं आएगा। The kind of you know humanity that has gone to low and बहुत प्रिविलेज्ड फील करोगे आप। I tell you वहाँ पर क्या सिनेरियो था, ये गुड़गांव के आसपास में बहुत सारे फैक्ट्रीज है, ठीक है, तो उन फैक्ट्रीज में जो लेबर्स लोग काम करते हैं, दे स्टे इन that, जैसे चौल जैसा जो रहता है ना, उस तरह से करके वो वहाँ पे रहते हैं। आपको पता है वो लैंडलॉर्ड्स क्या करते हैं? वो लैंडलॉर्ड्स ने वहाँ पे बोल रखा है अगर आपको यहाँ पर रहना है, एक तो वो रहने का जो कंडीशन है वही बहुत खराब है, दूसरा इनको क्या बोला हुआ है कि आप राशन कहाँ से लोगे, आप राशन मेरे ही दुकान से लोगे। सी जनरली अगर आप कहीं पे किसी रेंटेड प्रेमाइस में रहते हो तो लैंडलॉर्ड आपके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस डाल सकता है only with respect to the house, he can not put restrictions on आप कोई चीज कहाँ से लाओगे कहाँ से नहीं लाओगे। यहाँ पर ये जो लैंडलॉर्ड्स है ये रेस्ट्रिक्शन डालते हैं कि आप जो भी सामान लोगे वो कहाँ से लोगे, मेरे ही राशन के दुकान से लोगे। अगर आपने मेरे राशन की दुकान से सामान नहीं लिया तो आपको ये जगह खाली करना पड़ेगा। अच्छा, आप बोलोगे सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो कहीं से भी सामान ले, कहीं ना कहीं से तो आटा चावल वो ले गई तो वो उसी राशन की दुकान से ले ले। अब प्रॉब्लम ये है वो राशन की दुकान में प्राइस चार्ज करता है डबल, राइट। इसके अलावा लैंडलॉर्ड यहाँ पे रैंडमली आके किसी के भी घर को चेक कर सकता है कभी भी कि भाई उसके घर में कहीं बाहर का लाया हुआ सामान तो नहीं है, ऐसा नहीं है। तो आप यहाँ पर देखो इस पूरे कॉन्ट्रैक्ट में किसको फायदा हो रहा है, सिर्फ लैंडलॉर्ड को ही फायदा हो रहा है। तो यहाँ पर क्या हो गया, undue influence, this is undue influence. Okay, so आप अगर सिंपल सा सिनेरियो यहाँ पे देखो तो यहाँ आपको क्या मिलेगा, दैट दो लोग कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहे हैं जिसमें एक पर्सन है जिसके पास इतना कैपेसिटी है कि वो दूसरे के विल को क्या कर सकता है, इन्फ्लुएंस कर सकता है, और फिर वो उस इंसान को कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करवाता है, जिससे कि फायदा किसका हो रहा है, सिर्फ उसी इंसान का हो रहा है, दूसरे इंसान का फायदा नहीं होता। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, इस कॉन्ट्रैक्ट में अनड्यू इन्फ्लुएंस लगा है और ऐसे केस में ये कॉन्ट्रैक्ट क्या बन जाएगा, वॉइडेबल।
This contract will become voidable. ठीक है। अच्छा देखो, जब कोर्ट में केस जाता है तो दो तरीके से होता है। मतलब सपोज करो मैंने अगर आपके अगेंस्ट कोई केस फाइल कर दिया तो जो प्रोसीडिंग है वो दो तरीके से जाएगा। या तो मुझे सबूत पेश करने होंगे कि मैं बेगुनाह हूं, या फिर आपको सबूत पेश करने होंगे कि मतलब मुझे ये सबूत पेश करना होगा कि आप गिल्टी हो, या फिर आपको सबूत पेश करना होगा कि आप बेसिकली गिल्टी नहीं हो, आप बेगुनाह हो। इसको हम क्या बोलते हैं? Onus of proof. इसको हम क्या बोलते हैं? Onus of proof. देखो, कल को मेरे अगेंस्ट कोई केस फाइल करता है कि आनंद कनकानी टैक्स की चोरी कर रहे हैं, तो अब क्या करना पड़ेगा? किसी ने मेरे अगेंस्ट केस फाइल कर दिया, पुलिस मुझे पकड़ के ले जाती है, तो उसके बाद मुझे कोर्ट में जाके खुद को बेगुनाह प्रूफ करना होगा, या फिर मैं कोर्ट में जाके ऐसे बोलूंगा भाई आप मेरे पे इल्जाम तो लगा रहे हो, सबूत कहाँ है? तो इसको हम बोलते हैं ओनस ऑफ प्रूफ। अब जब बात आएगा अनड्यू इन्फ्लुएंस का, ये मैटर जो है कल को कोर्ट में जाएगा, तो आप मुझे बताओ किसको प्रूफ करना पड़ेगा कि अनड्यू इन्फ्लुएंस था या नहीं था? मतलब will B have to prove that there was undue influence और A will have to prove that there was no undue influence, hence the contract is valid. आप बताओ। एक और आपको थोड़ा सा आपको आंसर करने का एक तरीका मैं और बता देता हूं जिससे और थोड़ा सिंपल हो जाएगा आपके लिए। आप ये देखो, ए ने कॉन्ट्रैक्ट दिया, ठीक है, ए ने कॉन्ट्रैक्ट किया, ठीक है, मेरे साथ। सब, सपोज करो मैं टीचर, आप स्टूडेंट, आपने 10 लाख की गाड़ी मुझे 50,000 में बेच दी, ओके, और आपने कैसे बेची? आपने बोला सर ये गाड़ी है ना, मतलब ठीक है, मुझे ये लग्जरी से बिल्कुल मोह माया से मन हट गया सर मेरा, मैं आपको देखता हूँ आप ट्रेन में धक्के खाते हुए आते हो, सर ये गाड़ी आप ले लो, 50,000 रुपए की गाड़ी है, आप मुझे ई एम आई पे कर देना सर, 5,000 पर मंथ अगर आप ई एम आई पे करोगे मुझे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ये कार आप रखो सर, और मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, ऐसे ऐसे करके मुझे चढ़ा दिया और मुझसे गाड़ी खरीदवा ली। मैं बोला ठीक है भाई, अच्छा है, 10 लाख की गाड़ी 50,000 में मिल रही है, और सही बात है ट्रेन के कौन धक्के खाए, एक खुद की गाड़ी होगी, अच्छा एक स्टेटस सिंबल बनेगा। तो मैंने बोला ठीक है मुझे गाड़ी बेच दो, आपने मुझे ये गाड़ी बेच दी। अब कल को अगर कोर्ट में जाके आप केस फाइल करो कि आनंद सर ने मुझसे गाड़ी जबरदस्ती बिकवाया, नहीं तो मैं कहाँ 10 लाख की गाड़ी 50,000 में सर को बेच रहा था, वो तो सर ने मुझे बोला कि आप मुझे ये गाड़ी बेचो 50,000 रुपए में, और वो भी ईएमआई के अंदर आप मुझे ये गाड़ी बेचो, नहीं तो मैं आपका रिजल्ट फेल कर दूंगा, आपको पास ही नहीं होने दूंगा। आप मुझे बताओ इस केस में अगर ये मैटर कोर्ट में पहुंच गया, कौन प्रूव करेगा? मैं अपने आप को बेगुनाह प्रूव करूंगा या आपको सबूत लाने होंगे कि देखो सर ने ऐसा बोला था? You got the question?
हाँ।
Yes, sir.
सो आप मुझे बताइए कौन क्या करेगा, मतलब should I plead as not guilty और you will have to come up with the proofs that yes Anand sir is guilty.
Sir, you should plead not guilty.
तो यहाँ पर पॉइंट ये है कि I should be pleading that I am not guilty. आपको तो बस खाली क्या करना है, कोर्ट में जाके खाली बोलना है, कोर्ट में जाके बस खाली आप बोल दो आनंद सर ने ऐसा किया और मेरे अगेंस्ट केस फाइल हो जाएगा और मुझे प्रूव करना पड़ेगा कि नहीं भाई इसने बाय डिफॉल्ट, मतलब खुशी-खुशी इसने मेरे को गाड़ी बेची थी और ऐसा किया था, ये किया था, वो वाला सिनेरियो। और अगर मैं प्रूफ नहीं कर पाया तो ये क्या आ जाएगा कि मैंने अनड्यू इन्फ्लुएंस लगाया। बाय the way planning करना बंद करना, मैंने आपको पहले भी बताया, प्रैक्टिकल और रियलिटी के अंदर बहुत ह्यूज डिफरेंस होता है। तो फिलहाल अगर आप इस केस में देखो तो मेरे ऊपर क्यों ये लायबिलिटी दिया है, आपके ऊपर लायबिलिटी क्यों नहीं दिया, जबकि इल्जाम तो आप लगा रहे हो, तो टेक्निकली आपको प्रूव करना चाहिए, मुझे क्यों प्रूव करना चाहिए? It is because who is in a better position, who is in the position to influence the will, it's me. So if I am in the position to influence the will, then it will be the obligation will be on me to prove that कि यहाँ पर जो भी कॉन्ट्रैक्ट हुआ वो फ्री कंसेंट के साथ हुआ था, यहाँ पर मैंने कोई अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं लगाया। Is this part clear और not?
Yes sir, clear.
Right? तो यहाँ पर आप देखो ओनस ऑफ प्रूफ मैं इधर लिख देता हूँ, the onus of proof lies on, यहाँ पर there will be no onus of proof. Okay, तो आप एक काम करो, आप इसका एक पिक्चर क्लिक कर लो सो that कहीं पर भी आप इसको पोस्ट it के थ्रू लेके अपने मॉड्यूल में एफिक्स कर सको। ओके, डन, ऑलराइट। तो अब अनड्यू इन्फ्लुएंस के अंदर आप देखो तो यहाँ क्या बताया है। So according to section 16 of the Indian Contract Act, a contract is said to be induced by undue influence where the relation subsisting between the parties are such that one party is in the position to dominate the will of the other, and ये बहुत important है, and he uses that position to obtain the unfair advantage over the other. So a person is deemed to be in the position to dominate the will of the other जब वो रियल या अपेरेंट अथॉरिटी होल्ड करता है, फिड्यूशरी रिलेशनशिप में अगर है, and if he makes a contract with the other person जिसका कि मेंटल कैपेसिटी टेम्परेरी या परमानेंटली अफेक्टेड है, this can be due to the age, this can be due to the illness, this can be due to the mental और बॉडी डिस्ट्रेस। तो अगर एक ओल्ड इलिटरेट पर्सन, उसके साथ आप एक कॉन्ट्रैक्ट करते हो कि वो अपनी सारी जायदाद आपको बेच के जा रहा है, तो और कल को वो बोल दे, वो ओल्ड मैन आपके ऐसा बोल दे कि भाई ये तो गलत है, ऐसा कुछ हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ नहीं था, मैंने तो इसको बोला था कि मेरा एक अग्रीमेंट बना दे, let's say कोई भी एक अग्रीमेंट, रेंट अग्रीमेंट बना दे, और इसने तो रेंट अग्रीमेंट बनाने के चक्कर में घर ही अपने नाम करवा लिया और मुझे नहीं पता इसमें इसने क्या लिखा था, मैं पढ़ा लिखा इंसान नहीं हूँ, मैंने इसके ऊपर भरोसा किया था कि भैया चार्टर्ड अकाउंटेंट है, तो मतलब जब सरकार इस पर भरोसा कर सकती है तो मैं भी इस पर भरोसा कर सकता हूँ, मैंने उस बेसिस पे इस पर भरोसा किया था, तो ये भी क्या हो जाएगा, अनड्यू इन्फ्लुएंस हो जाएगा, ठीक है। तो फिड्यूशरी रिलेशनशिप मतलब ट्रस्ट वाला रिलेशनशिप जब आपका रहता है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देखो, जैसे A advanced money to his son B during his minority. Now B जब मेजर हो गया तो उसने क्या किया, basically by using the parental influence यहाँ पर क्या करता है, ए उससे एक बॉन्ड साइन करवा लेता है ऑफ अ ग्रेटर अमाउंट। Now यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, ए ने एम्प्लॉय किया है अनड्यू इन्फ्लुएंस को, ठीक है। सिमिलरली जैसे A a man which is inflicted with a disease और the age, मतलब बेसिकली वो अभी किसी काम करने लायक नहीं रहा ड्यू टू डिजीज या फिर क्या एज, ठीक है। अब this person is induced by B's influence over him as a medical attendant. तो उसके पास एक मेडिकल अटेंडेंट है, वो मेडिकल अटेंडेंट क्या करता है, उसको बोलता है कि देखो मेरी देखभाल अगर, मतलब मैं आपकी देखभाल तो करूँगा, लेकिन देखभाल करने के लिए आपको मेरे को बहुत सारे पैसे देने होंगे, ठीक है। एक अनरीजनेबल सम डिमांड कर लेता है कि एक लाख रुपया हर महीने का आप दोगे, मैं मेडिकल अटेंडेंट आपका हूँ। तो आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, अनड्यू इन्फ्लुएंस यहाँ पर लगा रहे हो। Similarly A being in debt to B, A ने बी से उधार लिया, बी कौन है, B is a money lender, ठीक है। वो उसके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, फ्रेश लोन अग्रीमेंट, और जो टर्म्स है वो टर्म्स यार अनकॉन्शियसेबल लगते हैं, जैसे कि आपको वहाँ पर उसमें बोल दिया कि इंटरेस्ट 40% आपको देना पड़ेगा, या अगर आपने डिफॉल्ट किया तो आपको डबल अमाउंट रीपे करना पड़ेगा, राइट, इस तरीके से, या आप इंटरेस्ट अभी डबल पे करोगे, कुछ भी तरीके का इस तरह का आप अगर टर्म्स देखो तो ऑब्वियस सा बात है डबल लोन कौन पे करता है, करेक्ट, इंटरेस्ट 40% कौन पे करता है, लेकिन इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट उस हिसाब से किया। Now it lies on B to prove that the contract was not influenced by undue influence. तो बी कौन है, मनी लेंडर, आप यहाँ पे ध्यान रखना, तो बी को प्रूव करना पड़ेगा। तो जो ओनस ऑफ प्रूफ वाला मैंने आपको पॉइंट बताया था वो इस एग्जाम्पल के बेसिस पे था कि उसको प्रूव करना होगा कि यार देखो अनड्यू इन्फ्लुएंस मैंने नहीं लगाया था। अब यही सेम एग्जाम्पल यहाँ पर आता है जिसमें A अप्लाई करता है बैंक में लोन के लिए और बैंक उससे हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करता है। और बैंक क्यों हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करता है? बोला फिलहाल मनी मार्केट में बहुत ज़्यादा तंगी आ रखा है, इंटरेस्ट रेट्स ऑलरेडी बहुत हाई है, और ए यहाँ पर इन लोन को एक्सेप्ट कर लेता है। तो क्या इसमें अनड्यू इन्फ्लुएंस बोला जाएगा? आंसर इज नो, क्योंकि देखो कोई इंसान बैंक में लोन कब अप्लाई करेगा? जब उसको पैसे की जरूरत होगी। अगर मेरे पास ऑलरेडी पैसे हैं तो मैं बैंक में जाके लोन क्यों लूंगा? मेरे को पैसे की जरूरत है तो मैं बैंक के पास लोन लेने के लिए गया या ये मनी लेंडर के पास लोन लेने के लिए गया। अब आपको ये ध्यान रखना है कि जो मनी लेंडर है ये इंडिपेंडेंट है, बट ये जो बैंक है ये आरबीआई गवर्न्ड है, ठीक है। आरबीआई जो इंटरेस्ट रेट्स वगैरह सब सेट करता है, उस हिसाब से बैंक्स यहाँ पे अपने इंटरेस्ट रेट्स को लगाते हैं। तो अगर मनी मार्केट में स्ट्रिंजेंसी है, वहां पर हालत टाइट है, पैसे मार्केट में ज़्यादा नहीं है, तो ऑब्वियस सब बात है बैंक आपसे हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज कर सकता है। लेकिन प्राइवेट मनी लेंडर में इस तरह का जुरिस्डिक्शन नहीं होगा, इसीलिए वहां पर अनड्यू इन्फ्लुएंस मान लिया जाएगा और यहाँ पर अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं माना जाएगा, because this transaction has happened in the ordinary course of the business. So अगर सेक्शन 16 आपको इन्वोक करना है तो कुछ कुछ चीजें जरूरी है, जैसे कि दो पार्टीज के बीच में रिलेशन होना चाहिए। A person can be influenced by the other when there is a near और डियर रिलेशनशिप, और दूसरा one person is in the position to dominate the will of the other. Relationship के अंदर जैसे रियल या अपेरेंट, जिसमें father and son real relationship हो गया। फिड्यूशरी रिलेशनशिप के अंदर जैसे क्लाइंट और, अ, आपका लॉयर क्लाइंट रिलेशनशिप हो गया। ट्रस्ट वाला रिलेशनशिप जहां पे आता है, ये देखो टीचर स्टूडेंट ट्रस्ट वाला रिलेशनशिप आता है, वो फिड्यूशरी हो गया। और यहाँ पर आ जाता है मेंटल डिस्ट्रेस, जो मैंने आपको बताया कि एक इंसान बीमार है, वो डिसीजन लेने के कंडीशन में नहीं है या वो ना करने के सिचुएशन में नहीं है, तो आपसे इस तरह से अगर कॉन्ट्रैक्ट पे एंटर करवाया जा रहा है। देन अनकॉन्शियसेबल बार्गेन, तो ये भी होना जरूरी है। अनकॉन्शियसेबल बार्गेन मतलब एक बहुत ही अनफेयर तरीके से आप कॉन्ट्रैक्ट में वहां पे जा रहे हो। So unfair if it is presumed by the law that the consent must have been obtained by undue influence. जैसे कि आप ये देखो, a youth of 18 years of age spendthrift and a drunkard, ठीक है, बोरोड 90,000 रुपीस, ठीक है, एक 18 साल का लड़का जो मतलब फिजूल खर्ची बहुत करता था और उसने क्या कर दिया, और दारू वगैरह भी खूब पीता था, उसने 90,000 रुपया बोरो किया, ठीक है, और उसने एक बॉन्ड साइन कर दिया। बॉन्ड मतलब क्या होता है, एक अंडरटेकिंग होता है जिसमें आप प्रॉमिस करते हो कि आप इतना अमाउंट बाद में पे कर दोगे। तो 90,000 रुपए का आपने एक बॉन्ड साइन कर दिया जिसमें आपने बोला compound interest 2% per month आप इंटरेस्ट पे करोगे, 90,000 पे 2% कंपाउंड इंटरेस्ट आप पे करोगे हर महीने। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट था ये कैसा था, अनकॉन्शियसेबल कॉन्ट्रैक्ट था, क्योंकि यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आप चार्ज कर रहे हो दिस इज एक्सऑर्बिटेंट, ठीक है।
Then the object must be to take the undue advantage. तो कॉन्ट्रैक्ट में आपका ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए? To take the advantage of the other person. And burden of proof मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, it will lie with the party who is in a position to dominate the will of the other. So burden of proof या ओनस ऑफ प्रूफ, ठीक। फिर आप देखिए यहाँ पे power to set aside the contract which is induced by undue influence. तो कोर्ट के पास पावर है कि वो अगर अनड्यू इन्फ्लुएंस वाला कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है तो उस कॉन्ट्रैक्ट को या तो पूरी तरह से कैंसिल कर देगा, ठीक है, या फिर उस कॉन्ट्रैक्ट में जो भी अनरीजनेबल पार्ट होगा, ठीक है, जो भी अनरीजनेबल पार्ट होगा उसको डिलीट कर देगा। So when consent to an agreement is caused by undue influence, the agreement is a contract voidable at the option of the party whose con- consent was so caused. Any such contract may be set aside either absolutely or if the party who was entitled to avoid it received any benefit thereunder upon such terms and conditions as the court may deem just. ठीक है, तो कोर्ट को अगर लगेगा तो वो चला जाएगा। जैसे यहाँ पर एक मनी लेंडर ने 1 लाख रुपया दिया था एक एग्रीकल्चरलिस्ट को, ठीक है, फार्मर को, बी को दिया था, और वहाँ पर उसको बोला कि आप एक बॉन्ड साइन करो कि आप इन रिटर्न 2 लाख रुपया दोगे और वो भी 6% इंटरेस्ट पर मंथ के साथ। तो कोर्ट ने क्या बोला कि भाई देखो 6% इंटरेस्ट समझ में आता है, ठीक है, बट और छ-, मतलब 6% पर मंथ इंटरेस्ट भी काफी ज्यादा है, बट ये जो 1 लाख रुपया आप दे के आपने बॉन्ड साइन करवाया कि 2 लाख रुपया देगा, तो ये 1 लाख तो प्राइमा फेसी गलत हो गया, और इंटरेस्ट फिर वहाँ पर कोर्ट ने वहाँ पर कम करवा दिया। तो ये आपका सिचुएशन रहता है। Same way a student is induced by the teacher to sell his brand new car to the latter at a price, ठीक है, purchase price less than the purchase price to secure more marks in the exam. Now this car was sold. बाद में बच्चे के फादर ने जाके टीचर को बोला ऐसा कैसा तुमने किया, और सीओ कर दिया, उसको केस फाइल कर दिया। तो क्या वहाँ पर केस फाइल हो सकता है? Answer is yes, because teacher is in the position to influence the will of the student, fiduciary relationship में आते हैं, और यहाँ पर a contract can be brought off, basically a case can be brought off the undue influence. यहाँ पर अनड्यू इन्फ्लुएंस वाला केस लग सकता है, ठीक है। अब ध्यान रखना ये जितने एग्जाम्पल्स हमने यहाँ पे पढ़े हैं, all these examples are important, क्योंकि एग्जाम में यही क्वेश्चन आपको मिल जाएगा एज it is, यही क्वेश्चन। और ये वाला तो बहुत बार आया है, काफी बार यहाँ पर ये क्वेश्चन रिपीट हो गया। क्या आपको अनड्यू इन्फ्लुएंस क्लियर हुआ?
क्या आप लोगों को अनड्यू इन्फ्लुएंस क्लियर हुआ?
Yes sir.
Okay, undue influence के बाद में नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं और हम करते हैं कि let's say what if यहाँ पे फ्रॉड हो। अब देखो फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन के अंदर एक आ, मतलब बहुत ही बारीक सा डिफरेंस है। जब हम बात करते हैं फ्रॉड तो फ्रॉड is intentional. देखो आगे आपको एक क्वेश्चन वो डिफरेंशिएट बिटवीन क्या वो भी मिलेगा, बट आप देखो फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन में क्या डिफरेंस है। Fraud and this is misrepresentation. Fraud is intentional, misrepresentation is unintentional. Fraud में आपका ऑब्जेक्टिव क्या है? To cheat. This is what, this is basically innocently आपसे ये काम हो गया। इसका एक बहुत ही क्लासिक एग्जाम्पल है, शायद मैंने आप लोगों को पहले भी ये एग्जाम्पल दिया हो। आप ये देखो, there is let's say a watch, okay, there is a watch, this watch is sold claiming that this is let's say made in Switzerland. एक घड़ी बेची गई है आपको ये बोलते हुए कि this is made in Switzerland, but reality क्या है? It is let's say made in China. अब चाइना के प्रोडक्ट पे आपको पता है क्या इज्जत है उसकी, क्या चाइना की खुद की क्या इज्जत है ये भी पता है, बट एनीवे ऑब्वियस सा बात है, मेड इन स्विट्जरलैंड पे आप ज़्यादा पैसे पे करोगे, मेड इन चाइना पे आप पैसे कम पे करोगे। आपको भी पता है, चला तो चला नहीं तो गया काम से। सो, अब यहाँ पर आप एक चीज़ देखो, the seller was aware और नॉट, आपको ये देखना होगा। ये जो इंसान सेलर है, क्या seller was aware of this fact और not? So if I say if the seller was aware of this fact, तो ये क्या बन जाएगा?
Yes.
Fraud. But if the seller was not aware और let's say he was unaware of this fact, तो फिर ये क्या बनेगा? Misrepresentation. Does this make sense?
Yes sir.
Okay, just take a screenshot of this, ये शायद आपको आगे हेल्प करेगा। सिंपल सा point.
Done sir.
Okay, thank you. तो चलिए अब आप यहाँ पे देखिए fraud. So fraud means and includes, देख रहे हो डबल डबल वर्ड यूज किया उन्होंने। अभी तक डेफिनेशंस कैसे मिलते थे, या तो मींस या तो इंक्लूड्स, यहाँ पर दोनों है, फ्रॉड मींस एंड इंक्लूड्स। क्या any of the following acts committed by a party to the contract, मतलब सिर्फ बायर नहीं, मतलब सेलर नहीं, बायर भी यहाँ पे फ्रॉड कर सकता है, ठीक है। So any party of the contract और विद his connivance, मतलब उसके साथ मिलजुल के या उसका कोई एजेंट, इस तरह से करके ये करता है। और क्यों करता है? With the intent, with the intent to deceive, deceive यानी कि चीट दी अदर पार्टी, या फिर उसको आप बोतल में उतारने की कोशिश करते हो कि you enter into the contract. और आप क्या कर रहे हो फॉलोइंग एक्ट्स में, जो यहाँ पे आपको बताया फॉलोइंग एक्ट्स, ये देखिए, I don't know, I am not able to see the, हाँ ये कर्सर पता नहीं क्यों नहीं दिखता मेरे को कई बार। सो, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, you are doing the following acts. अब फॉलोइंग एक्ट्स में क्या क्या है, आप एक सजेशन देते हो, ठीक है, जिस सजेशन को आप किसकी तरह शो कर रहे हो, फैक्ट की तरह, कि आपको पता है ये ऐसा है, आप फैक्ट की तरह बता रहे हो, of which you know that fact is not true. आपको पता है कि जो आप बोल रहे हो वो सही नहीं है, फिर भी आप उसको बोल रहे हो, आपको पता है ये बात, by one who does not believe it to be true. मतलब एक ऐसा इंसान एक सजेशन दे रहा है, एक ऐसा फैक्ट बता रहा है जो कि सही नहीं है और उसको पता है कि ये सही नहीं है, तो ये क्या बन जाएगा, फ्रॉड। और आप ऐसा क्यों कर रहे हो? क्योंकि आप सामने वाली पार्टी को चीट करना चाहते हो, या आप चाहते हो कि सामने वाला पार्टी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर जाए, ठीक है। अभी देखो, आ, बहुत ही स्टूपिड सा एक आर्ग्यूमेंट ट्विटर पे चल रहा था। I am little active on Twitter, हालाँकि मैं ट्विटर पे डिबेट्स और पे नहीं जाता, मेरा रीजन होता है ट्विटर पे जो बिजनेस अपडेट्स होते हैं उसके लिए, बट कई बार ऐसे अपडेट्स भी वहां पे ट्विटर में दिखने लगते हैं। अभी आपने देखो आमिर खान एंड किरण राव के बीच में डिवोर्स हुआ, यस और नो? जैसे, जैसे इन दोनों के बीच में डिवोर्स हुआ, कुछ पागल लोग जाके ट्विटर पे ट्रेंड कराने लग गए लव जिहाद।
Yes.
Right? आप मुझे एक बात बताओ, Aamir Khan marrying Kiran Rao and then divorcing her, is it love jihad? Technically देखो लव जिहाद का क्या लॉजिक क्या है, that when a person conceals the relationship, so it's not that a Muslim person is concealing the relationship with a Hindu girl, it can be opposite also. Simple, कल को अगर सपोज करो, अ, किरण राव अपने रिलीजन को, बेसिकली इसका पूरा जो लॉजिक है वो क्या है, that you conceal the relation, ठीक है, you conceal your real identity और your religion, और आप किसी इंसान को इन्फ्लुएंस कर रहे हो कि वो आपसे शादी कर ले, और शादी करने के बाद फिर आप उसके ऊपर फोर्स करते हो कि आप भी अपने रिलीजन को कन्वर्ट कर लो। So that can happen either way also, ठीक है। A Christian marrying a Hindu person, Hindu marrying a Christian, it can be due to any religion. आप मुझे एक बात बताओ, क्या आमिर खान किरण राव लव जिहाद के डेफिनेशन में फॉल करेंगे?
नहीं।
सिंपल सी बात है, नहीं। क्यों? Because when Kiran Rao married Aamir Khan, तो किरण राव को पता था that Aamir Khan is a Muslim person, right? तो यहाँ पर Aamir Khan is not hidden the identity, उसने कोई फोर्स करके कन्वर्जन नहीं किया, he is not hidden the identity. Saif marrying Kareena, Kareena Kapoor को पता है that Saif Ali Khan is a Muslim. So वहाँ पर ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ लव जिहाद है ये तो वैसे ही नहीं आएगा, पर गधे लोग वहाँ पे ट्विटर पे कुछ भी हुआ तो लव जिहाद हैशटैग आमिर खान हाय हाय ये सब करके नौटंकी शुरू किया। तो आपको ये पॉइंट देखना होगा कि जब हम बात करते हैं फ्रॉड का, हाँ, a typical love jihad situation would fall into the category of fraud. Why? Because you are concealing, concealing का मतलब छुपाना, और you are showing a fact. आप एक ऐसा स्टेटमेंट रख रहे हो इस तरह से एज अ फैक्ट कि देखो भाई मैं तो इस रिलीजन का हूँ, जबकि आप उस रिलीजन के नहीं हो। सो वहाँ पर क्या बन जाएगा ये fraud. Guys, is this point clear? So you are making a fact, you know that that fact is not correct, but still आप उसको प्रेजेंट करते हो, तो इसको क्या बोला जाएगा? फ्रॉड। और आप ऐसा क्यों कर रहे हो? ताकि सामने वाला इंसान आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर जाए, ठीक है, या फिर आप उसको चीट कर दो। Your objective is to cheat the other person or make sure the other person enters into contract with you. So this is where the fraud comes into picture. तो ये तो एक तरीका हुआ फ्रॉड करने का। दूसरा फ्रॉड करने का तरीका क्या हुआ? Active concealment of the fact by one having knowledge और बिलीव ऑफ the fact. देखो कंसीलमेंट मैंने आपको अभी भी बताया। देखो जो यहाँ पे गर्ल्स है वो मेरे हिसाब से ये वर्ड को काफी अच्छे से समझेंगे और उनको याद भी रहेगा। देखो आप लोग एक वर्ड प्रोडक्ट यूज करते हो कंसीलर। सो गाइस जिनको नहीं पता मैं बता रहा हूँ, हालाँकि मैं यूज नहीं करता but I am married so I can answer this question, right. So concealer, ठीक है, कंसीलर एक ऐसा प्रोडक्ट होता है जो चेहरे पे अगर आपके कुछ स्पॉट्स वगैरह हो, कुछ इस तरह से रहे तो उसको छुपा देता है and you look like a flawless skin, मतलब स्किन में कोई दाग धब्बे कुछ भी नहीं है, कुछ भी ऐसा। तो सपोज आपको अगर पिंपल वगैरह भी कुछ है तो वो कंसीलर लगाओ तो छुप जाता है, दिखता नहीं काफी हद तक। तो आप कहीं पार्टी वगैरह में जा रहे हो तो कंसील करने का क्या मतलब होता है, टू हाइड। इसी से तो वो प्रोडक्ट का नाम निकला है कंसीलर, ठीक है। तो चीजों को हाइड करना, तो मैं एक ऐसे फैक्ट को हाइड कर रहा हूँ, ठीक है, जो मुझे पता है कि भाई ये बताने से सामने वाला इन्फ्लुएंस हो जाएगा, लेकिन मैं फिर भी ये बात उसको नहीं बता रहा, मैं जानबूझ के ये फैक्ट को छुपा रहा हूं, तो भी ये क्या बन गया, this is also a fraud. Then जैसे आप एक सिंपल सा बात देखो, ऐसे है नहीं ये केस, बट आपको एग्जाम्पल देता हूँ। जोमैटो अपना पब्लिक इशू लेकर आ रहा है, जोमैटो पब्लिक इशू लेकर आता है, बोलता है देखो हमारी कंपनी कितनी मस्त है, इंडिया में हम आ, कितने सारे जगह पे हर सिटीज के अंदर हमारे हमारा नेटवर्क है, रेस्टोरेंट्स के साथ हमारा टाई अप है, ऐसा है वैसा है, ये है वो है, हमारे एड्स आते हैं, आप भी बोलते हो हाँ सही बात है। अच्छा, कोई भी इंसान पब्लिक मतलब किसी भी कंपनी में पैसा लगाता है तो क्यों लगाता है? प्रॉफिट्स के लिए। जोमैटो वाला ये बात बता ही नहीं रहा कि उसको आज तक कभी प्रॉफिट नहीं हुआ, वो सिर्फ लॉस में ही चल रहा है। अब मुझे एक बात बताओ, अगर वो ये बात नहीं बताता और आपसे पैसे ले लेता है एज अ इन्वेस्टर, तो मुझे एक बात बताओ, क्या ये फ्रॉड हुआ कि नहीं हुआ? आंसर is यस, बिकॉज ये बात छुपा के वो आपसे क्या कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करा रहा है, क्योंकि अगर आपको ये बात पता चल गया तो फिर क्या बन जाएगा ये, this will become your, आप शायद वहां पे नहीं करो।
हुआ।
इनफैक्ट अभी तीन चार महीने पहले की बात है, बॉम्बे हाई कोर्ट में एक चार महीने की, you know there is a couple जिनकी शादी को चार महीने ही हुआ था, और वाइफ ने जाके पुलिस केस, मतलब बेसिकली कोर्ट में डिवोर्स के लिए केस फाइल कर दिया था और अपने हस्बैंड के अगेंस्ट फ्रॉड का केस लगाया था। और आपको पता है रीजन क्या था? क्योंकि हस्बैंड के सिर में बाल नहीं थे और उसने विग लगाया था। I am not making this up, you can actually Google it, ठीक है, अगेन सोर्स इज ट्विटर। तो कोर्ट का जजमेंट वहां पर था कि वाइफ ने हस्बैंड के ऊपर ये केस फाइल किया कि वो गंजा था और उसने ये बात छुपाई, और अब जब उसको पता चला कि वो इंसान गंजा है तो I want a divorce, क्योंकि झूठ बोला उसने। तो ये वाले पॉइंट के ऊपर फ्रॉड, तो एक्टिव कंसीलमेंट। नेक्स्ट आज
सर इसके ऊपर तो मूवी भी है।
इसके ऊपर मूवी, आई थिंक ये कई बार मैंने एक बार एफआईआर के एपिसोड में भी देखा इसको, पुराने एफआईआर एपिसोड में भी देखा। मूवी तो मेरे को नहीं पता, मूवी कौन सा है?
नाम नहीं याद, आयुष्मान खुराना था उसमें।
ओके, आयुष्मान खुराना की कोई मूवी है?
हाँ सर, वो आयुष्मान
Okay, so I have no idea about it, but मैंने एफआईआर के एक एपिसोड में देखा है कि वहाँ पर भी इस तरह से था, तो बट ये एक्चुअल में ऐसा केस हुआ। देन थर्ड इज फ्रॉड करने का तरीका, you make a promise without an intention of performing it, right? Remember आज के लेक्चर के स्टार्ट में मैंने आपको बताया था, a boy promising a girl that I will marry you, right? तो वो भी क्या हो जाएगा, फ्रॉड के केस के अंदर यहाँ पे जाएगा। So there is a promise which is made without an intention of performing it, तो ये भी क्या हो गया, फ्रॉड। सी, मैं आपको बोलता हूँ, मैं आपका बैच ले लूँगा, आपके फाउंडेशन का बैच में ले लूँगा नवंबर 2021 अटेम्प्ट के लिए, मैं आप लोगों को पक्का पढ़ा दूँगा। आप बोले ठीक है सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं बोला फीस, मैं बोला फीस आपको एडवांस में पे करना होगा, आप एडवांस में फीस पे कर दो, हम बैच शुरू करेंगे फर्स्ट ऑफ अगस्त से। एग्जाम्पल, हम फर्स्ट ऑफ अगस्त से बैच को शुरू करेंगे और एक महीने के अंदर मेरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। अभी इतना जल्दी पढ़ के क्या होगा, right now it is April, और आप आज वैसे तो जुलाई है बट एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, right now this is April, और अगस्त में आपका मैं बैच शुरू होगा और आप एडवांस में मुझे फीस पे कर दो, और आपने मुझे एडवांस में फीस पे कर दिया। हालाँकि जब मैं आपसे फीस ले रहा हूँ उसी टाइम मेरा जुलाई का टिकट बना हुआ है, फर्स्ट जुलाई का टिकट बना हुआ है फॉर यूएसए, मैं छह महीने के लिए यूएस जा रहा हूँ। अब आप मुझे बताओ क्या इसको फ्रॉड माना जाएगा कि नहीं? Answer is yes, because I am making a promise that I will teach you, whereas I know that I will not be able to, क्योंकि मैं यूएस जा रहा हूँ और मैं आपको वहाँ से नहीं पढ़ा पाऊँगा। इग्नोर कि ये डिजिटली क्लासेस हो सकता है और नहीं हो सकता, सो मैं खुद वहाँ पे पढ़ने के लिए जा रहा हूँ बाहर, so I can not teach you. So ये वाला पॉइंट आता है। Next is any other act fitted to deceive. अब ये बहुत ही डेंजरस है। इसमें क्या हो गया, मतलब यहाँ पर आपके नियत को देखा जाएगा, आप क्या कर रहे हो उससे फर्क नहीं पड़ता, आपकी नियत को देखा जाएगा, क्या आपकी नियत में चीट करना था। तो अगर आपकी नियत चीट करने की थी तो उसको क्या ट्रीट कर लिया जाएगा, फ्रॉड की तरह ट्रीट कर लिया जाएगा। और ध्यान रखना, सिर्फ कुछ करना ही फ्रॉड नहीं है, कई बार कुछ नहीं करना भी फ्रॉड होता है। ओके, कई बार कुछ नहीं करना भी फ्रॉड होता है। जैसे एक सिंपल एग्जांपल, मैं पेस्ट्री बेच रहा हूं, आप मेरे पास आए, आप हो जैन, आपने मुझे बोला सर ये एगलेस पेस्ट्री है ना, मैंने कुछ रिप्लाई नहीं किया और आपने वो पेस्ट्री कंज्यूम कर लिया। आप मुझे बताओ, is this fraud और not?
Yes sir, it's fraud.
It's a fraud. Why it's a fraud?
Misrepresentation, direct.
Misrep, हाँ, दिस इज अ मिसरिप्रेजेंटेशन, क्योंकि मुझे यहाँ पे बताना चाहिए था, लेकिन मैंने तो कुछ बोला ही नहीं, मैं तो बोला ही नहीं ये एग वाला है कि एगलेस है, आप बताओ क्या मैं वहां पर ये एक्ट ले सकता हूं कि देखो भाई मैंने कभी बोला कि ये एगलेस है, आपने पूछा ये एगलेस है क्या, बिल्कुल सही, मैंने उसके बाद कुछ जवाब दिया नहीं दिया, उसके बाद केक आपने खाया ना, मैंने बोला कि ये एगलेस है, मैं अगर बोलता कि हाँ ये एगलेस है और ये एग वाला केक होता तो आप मेरे पे फ्रॉड का केस करते, लेकिन मैं तो कुछ बोला ही नहीं तो मेरे पे फ्रॉड का केस क्यों? तो यहाँ पर लॉ बोलेगा देखो भाई आपकी ड्यूटी थी, आपने जब चुप रहे तो वहां पर वो साइलेंस को क्या मान लिया गया कि वो साइलेंस को भी मतलब स्पीच मान लिया गया।
स्पीच मान लिया गया।
आप बताइए, is this clear? So that's where you come that if there is any other act और there is any other omission which as per the law can be declared as fraudulent, तो ये फ्रॉड हो जाएगा। तो ध्यान रखना, एक ऐसा फैक्ट आप बोल रहे हो जो कि ट्रू नहीं है, आपको पता है वो ट्रू नहीं है, फिर भी आप बोल रहे हो तो फ्रॉड है। किसी बात को छुपा रहे हो वो भी फ्रॉड है। एक प्रॉमिस कर रहे हो without the intention of performing it, that is also fraud. And then any other act जो कि चीटिंग के केस के अंदर आ जाएगा तो that is also considered as fraud. तो आपको ये सब पॉइंट्स को यहाँ पर ध्यान रखना है। अब देखिए एक एक्सप्लेनेशन यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि क्या मेयर साइलेंस को फ्रॉड मान लिया जाएगा कि नहीं, जो अभी एगलेस केक वाला मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। तो यहाँ पर आ जाता है कि देखो silence itself is not fraud, ठीक है, दो पॉइंट से ध्यान रखना, silence itself is not fraud but where it is your duty, ठीक है, where it is your duty to speak and you remain silent, ये बन जाएगा फ्रॉड, ठीक है। Why? Because here silence is equivalent to speech. आप बताओ, is this clear?
Yes sir.
Simple सा पॉइंट। तो यहाँ पे देखो, mere silence as to the facts likely to affect the willingness of a person to enter into the contract is not fraud unless the circumstances of the case are such regarded them it is the duty of the person to speak and he remains silent or unless his silence is equivalent to speech, तो ये क्या हो जाएगा आपके लिए फ्रॉड। इसमें ध्यान रखना, हम कुछ एग्जाम्पल्स करेंगे। ये सेम एक
एक्सप्लेनेशन ऐसा याद होना चाहिए क्या?
आपको ये याद होने से भी चलेगा, ये भी याद होने से चलेगा।
सर मतलब नहीं आता है, एनालिसिस आता है एक्सप्लेनेशन का तो चलता है।
पार्डन?
एक्सप्लेनेशन नहीं आता है बट एनालिसिस आता है एक्सप्लेनेशन का तो
चलेगा, चलेगा, एब्सोल्युटली चलेगा, there would be no problem, चलेगा। ओके,
यस सर।
अच्छा, अब आप यहाँ पे एक चीज को देखो, इधर जो ये एग्जाम्पल्स आप यहाँ पे कर रहे हो, ये एग्जाम्पल्स आपको वापस से रिपीट होएगा जब आप, uh, how do I से, when you will cover, um, sale of goods act. जब आप सेल ऑफ गुड्स एक्ट पढ़ोगे तो ये वापस से आपके पास रिपीट होगा, और उस टाइम पे, अ, हो सकता है आप बोलो कि सर ये तो सेम सेम सा लग रहा है, हमने ऐसा पहले भी पढ़ा था या ये ऐसा भी था, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये वापस से वहाँ पर रिपीट होगा जब सेल ऑफ गुड्स एक्ट हम पढ़ेंगे। आप देखो यहाँ पर आ रहे, बहुत ध्यान से देखना ये एग्जाम्पल्स, हो सकता है आपको कॉन्ट्राडिक्टिंग लगे कि सर यहाँ तो ऐसा है, यहाँ तो ऐसा है, बट आपको मैं रीजन बताऊँगा क्यों यहाँ पर डिफरेंस आ रहा है। ए यहाँ पर ऑक्शन करता है किसका, हॉर्स का, और उस ऑक्शन में वो हॉर्स बेच देता है बी को, ठीक है। ए को पता है कि ये जो घोड़ा है ये पागल है, the horse is of unsound mind, और उसके बाद भी A says nothing to B. Scenario समझ में आया? ए ने ऑक्शन किया कि मैं अपना घोड़ा बेचना चाहता हूँ, और उसने अपना घोड़ा बेच दिया किसको, बी को। बट ए को पता है कि वो पागल है, लेकिन ए ने ये बात बी को नहीं बताया। तो क्या ये फ्रॉड हुआ? Answer is, answer is no, answer is no. यहाँ पर आप ध्यान रखना, this is not a fraud. Why? अरे हो सकता है ना कि वो हॉर्स किसी भी और चीज के लिए ले रहा हो, किसी भी चीज के लिए ले रहा हो, जरूरी है। हो सकता है वो हॉर्स को कट करके खा जाएगा। तो A was not in a duty to say anything about the soundness of the horse. हाँ, लेकिन अगर आप ये देखो, बी ए को ये बोल रहा है, देख भाई अगर तू डिनाई नहीं करेगा तो मैं प्रिज्यूम करूँगा कि जो हॉर्स है वो साउंड माइंड का है, और ए यहाँ पर कुछ नहीं बोलता। तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, ए का जो साइलेंस है that is equivalent to speech, और अगर ए का जो हॉर्स है वो अनसाउंड माइंड का है तो फिर यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, A has committed a fraud. Guys clear?
Yes sir.
अच्छा, ए का जो हॉर्स है वो रेसिंग के लिए फिट नहीं है। अब देखो कुछ होते हैं ना, कुछ हॉर्स रेसिंग के लिए फिट होते हैं और कुछ हॉर्स होते हैं जिसपे आप सामान वगैरह ढो सकते हो, ठीक है, वो कार्ट जैसे आप बनाते हो, हॉर्स कार्ट आप बना सकते हो। तो इस तरह से करके आपको बनाया हुआ है। अच्छा, ए बी को हॉर्स बेचता है और बी पूछता है कि यार, या बी ए को पहले ही बता देता है मुझे हॉर्स किसके लिए चाहिए, रेसिंग पर्पस के लिए चाहिए, जबकि ए का जो हॉर्स है वो रेसिंग पर्पस के लिए फिट नहीं है। तो क्या इसको आप फ्रॉड बोलोगे? आंसर is Yes, क्योंकि बी ने पहले ही बता दिया था कि वो ये हॉर्स को क्यों परचेज कर रहा है।
Yes sir.
अब अगर ए को पता है कि वो उसके पर्पस के लिए फिट नहीं है तो फिर उसको ये हॉर्स नहीं बेचना चाहिए था, और फिर भी अगर उसने ये हॉर्स को बेच दिया, this will be considered as fraud. Make sense? Does this make sense?
Yes sir.
Okay, second example आप देखो, ए और बी का जो केस है यहाँ पे सेम केस हो रहा है, लेकिन बी क्या है, ए की डॉटर है, तो यहाँ पर ए को बताना चाहिए, तो आंसर is yes, ए को बताना चाहिए क्योंकि नियर एंड डियर रिलेशन में ना, तो ए को बता देना चाहिए था बी को कि देखो हॉर्स अनसाउंड माइंड का है, और अगर वो नहीं बताता तो फिर वो क्या बन जाएगा, fraud. So hence because there is a relation between the parties that would make A's duty to tell B if the horse is of sound mind or of the unsound mind. ये आया समझ में ये वाला पॉइंट? अब आप एक एग्जाम्पल मुझे दोगे, ठीक है, मतलब मैं एग्जाम्पल देता हूँ, आप उसका आंसर करोगे। देखो आज की डेट में पेट्रोल के प्राइसेस काफी ज्यादा फ्लक्चुएट हो रहे हैं, ठीक है। मैं पेट्रोल पंप का ओनर हूँ, जनरली जो पेट्रोल के जो प्राइसेस होते हैं वो 12 ए एम पेट्रोल के प्राइसेस चेंज हो जाते हैं, है कि नहीं? बारह, बारह बजे के बाद, मिडनाइट बारह बजे के बाद पेट्रोल के प्राइसेस चेंज होते हैं।
Yes sir.
मेरा अच्छा चलो सुबह छह बजे, चलो ठीक है, एक बार एक कट ऑफ मानते हैं कि रात को बारह बजे ये कट ऑफ टाइम हम मान रहे हैं, ठीक है।
Sir सुबह छः बजे चाहिए।
इस समय पेट्रोल के प्राइसेस चेंज हो जाएँगे, तो यहाँ पर अगर प्राइसेस सपोज करो एक्स है तो यहाँ पर प्लस माइनस कुछ भी अमाउंट हो सकता है एक्स का, ठीक है। अब आज की डेट में पेट्रोल का भाव चल रहा है let's say एक सौ तीन रुपया पर लीटर। अब मुझे पता है कि बारह बजे के बाद पेट्रोल का भाव होने वाला है सत्तर रुपया। अचानक से कोई इस तरह से करके रूल निकला है कि टैक्सेस गवर्नमेंट कम कर रहा है, मुझे इसके बारे में पता है, और मैं कौन हूं? मैं हूं पेट्रोल पंप का ओनर। ओके गाइस क्लियर? मैं पेट्रोल पंप का ओनर हूं। आप मेरे पास ग्यारह बजकर पचास मिनट पे आए और आपने मेरे से पेट्रोल भरवाया। कितना? आपने टंकी फुल करवाई, फोर्टी लीटर्स ऑफ पेट्रोल आपने मुझसे परचेज कर लिया, और आपका पेट्रोल भरने में मुझे दस मिनट का टाइम लगा पूरा ऐसा बिल विल बनाने के बाद। आपके पीछे पीछे आपका फ्रेंड आया, उसने भी गाड़ी में चालीस लीटर तेल भरवाया, और उसका बिलिंग कितने के हिसाब से हुआ? सेवेंटी रुपीज़ के हिसाब से। और आप देखो कल को दो तीन लीटर की बात होती तो आप इग्नोर भी करते, बट आप देखो thirty rupees per litre into forty, सीधा सीधा बारह सौ रुपये का फटका आपको पड़ा। आप मुझे बताओ क्या मैंने आपके साथ फ्रॉड किया है या नहीं?
सर नहीं किया है।
क्यों? अगर मैंने फ्रॉड नहीं किया तो क्यों नहीं किया? क्या मैंने आपके साथ फ्रॉड किया या नहीं?
सर because आपको पता था ना कि बारह बजे वो चेंज होने वाला है।
sir
अगर
तो यूनिवर्सल इन्फॉर्मेशन ऐसा आप बोलते हैं ट्रेन के पीछे लिखा रहता है कि you can carry only this much KG of goods, तो वैसे भी ये यूनिवर्सल इन्फॉर्मेशन है कि बारह बजे के बाद कुछ चेंज होने वाला है प्राइस।
सो बेसिकली यहाँ पर ये बोला जाएगा कि I am in not duty bound, it was not my duty to inform you that the prices are going to change. Forget किसी को पता है किसी को नहीं पता, यूनिवर्सल है नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर सिंपल क्या आएगा, क्या मेरी ड्यूटी है आपको ये बताना कि अभी तेल मत भरो, भाव गिरने वाला है, ये गिरने वाला है, ऐसा होने वाला है? Answer is no, I am in not in a duty. If I am not at the duty और if I am not bound to tell you this information, then there is nothing wrong. आया समझ में?
Yes sir.
No doubt मुझे एडवांटेज हो रहा है, बट यहाँ पर आपको ये भी देखना होगा कि मैं ड्यूटी बाउंड नहीं हूँ। It is only when I am duty bound to inform something and I don't inform. जैसे अगर मैं आपके फ्रेंड का बिलिंग भी एक सौ तीन रुपए पे कर दूँ, ये सोच के कि इसको क्या पता चलेगा, तो अगले दिन सुबह वो आके मेरे पे केस फाइल कर सकता है फ्रॉड का, because मुझे पता चल गया था भाव कितने का है, सत्तर रुपए का है, लेकिन फिर भी मैंने उसको स-, अ, एक सौ तीन रुपए के हिसाब से बिलिंग किया और उसको मैंने बोला भाई भाव तो यही है, देखो आपके फ्रेंड के गाड़ी में भी मैंने तेल भरा एक सौ तीन का है, तो आपके में भी तो एक सौ तीन का ही भरूँगा, जबकि इस वक्त टाइम हो चुका था बारह बजकर पाँच minute. So technically I should have charge this, but I charge this. So here you would say fraud. अब सपोज करो इन दोनों को ही नहीं पता था कि पेट्रोल के प्राइसेस चेंज हो गए, भाई पता होता तो ये भी तेल क्यों भरवाता, ये भी दस मिनट और वेट कर लेता, पर दोनों को ही नहीं पता था और मैंने इससे एक सौ तीन रुपए का चार्ज कर लिया। Here I would say there is a fraud, but here there is no fraud, okay, because I am not duty bound. ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखो A and B both are traders, enter into contract. ना ए के पास कुछ प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, तो ये इसके लिए मैंने बताया था फॉरगेट पब्लिक और समथिंग। ए के पास एक प्राइवेट इंफॉर्मेशन है कि भाव बदलने वाला है, ठीक है, एंड इससे बी का जो विलिंगनेस है वो शायद इम्पैक्ट हो सकता है, तो क्या ए की ड्यूटी है बी को ये बात बताने की? Answer is no, A is not bound to inform B and he can enter into the contract, there will be no problem. तो ये वाला पॉइंट आपका एनालिसिस आता है, इसको हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, आप इसको रीड कर लेना। Effect of fraud upon the validity of the contract. देखो, अगर आपने फ्रॉड के थ्रू कॉन्ट्रैक्ट को एंटर किया तो आपके पास ऑप्शन होगा कि आप कॉन्ट्रैक्ट को रिसाइन कर दो, दैट इज कैंसिल कर दो within the reasonable time. What is reasonable, this would depend upon the case to case basis. दूसरा, आप स्यू कर सकते हो फॉर द डैमेजेस, आप केस फाइल कर सकते हो कि भाई इसकी वजह से जो नुकसान हुआ है मुझे वो नुकसान आप पे करो। या फिर आपके पास एक ऑप्शन और है कि आप इंसिस्ट कर सकते हो उसी प्रोडक्ट के। आपको याद है वो जैसे फिर हेरा फेरी मूवी के अंदर वो नहीं बोला था कि क्यों तुम तो 21 दिन में डबल करने वाले थे तो तुम 40 लाख रुपया दोगे, 20 लाख नहीं तुम 40 लाख रुपया दोगे, याद आ रहा है? वो तोतला तिवारी बोलता है क्यों तुम तो इत-, इतने दिन में डबल तलने वाले थे, तो डबल करने वाले थे तो you can insist on the same performance कि भाई मुझे डबल करके ही पैसा दो।
हाँ सर।
So you can insist on the performance of the contract on the same condition, right, that he shall be put in the position in which he would have been had the representation which was made was true. तो जैसे आपने प्रॉमिस किया था बिल्कुल उसी तरह से काम करो, आपसे ऐसा भी डिमांड किया जा सकता है, या फिर आपका कॉन्ट्रैक्ट जो होगा उसको कैंसिल कर दिया जाएगा with in the reasonable time और आपसे फिर डैमेजेस क्लेम किया जाएगा। Okay, now is mere silence a fraud? Mere silence is not fraud until and unless it is the duty of the person to speak, otherwise it is not. तो ये जो कॉन्सेप्ट है ना caveat emptor, caveat emptor is again relevant for your sale of goods act. तो वहां पर भी सेम चीज वापस से रिपीट होगा। जैसे ये वाला केस आप देखो, H sold W some pigs which were of his knowledge that they are suffering from fever. Now जब ये पिग्स जो फीवर वाले पिग्स थे, बीमार पिग्स जो थे, ये एच ने डिस्क्लोज नहीं किया डब्ल्यू को, और जो डब्ल्यू के बाकी पिग्स है जब उनके साथ उसको रखा गया तो सारे के सारे पिग्स को फीवर हो गया। तो क्या आप यहाँ पर ये बोलोगे एच ने फ्रॉड किया? Answer is no, it was held that there is no fraud because he was not at the duty bound. Okay, हाँ, लेकिन अगर डब्ल्यू ये पूछ लेता कि पिग्स हेल्दी तो है ना, और एच बोले हाँ हाँ बिल्कुल हेल्दी है, और बाद में पता चले वो नहीं थे, तो फिर ये क्या बन जाएगा? Then this will become a fraud.
फिर आता है आपके पास साइलेंस is a fraud. तो साइलेंस कब कब फ्रॉड बनता है, तो देखो अगर फिड्यूशरी रिलेशनशिप में हो तो it is the duty of the person to speak. Same way contract of insurance, suppose आपका कोई एक सर्जरी हो रखा है और आप इंश्योरेंस निकालते वक्त इंश्योरेंस कंपनी को बताते नहीं हो इस बारे में, और बाद में उसको पता चल जाता है कि हाँ सर्जरी हो रखा है, क्योंकि ये सब चीज़ों से आपका जो प्रीमियम है, इंश्योरेंस प्रीमियम है, वो चेंज हो जाता है। तो आप ये चीज़ें नहीं बताते हो और फिर बाद में पता चलता है कि हाँ आपके साथ इस तरह से कुछ हो रखा था, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको फ्रॉड माना जाएगा। Same way in the case of contract of marriage, आपको यहाँ पर सब फैक्ट्स डिस्क्लोज करना चाहिए। And same way in case of family settlement, तो अगर आपने तिजोरी में कुछ पैसे दबा के रखे हैं जब आप जॉइंट फैमिली में थे और अब जब जॉइंट फैमिली में सेपरेशन हो रहा है, तो वो तिजोरी अगर आपने नहीं खोली और बाद में उस तिजोरी के बारे में पता चल गया तो उसको भी फ्रॉड की तरह ट्रीट किया जाएगा। Then in case of share allotment, तो जब प्रोस्पेक्टस आप इशू करते हो तो उस प्रोस्पेक्टस के अंदर आपको कोई भी गलत बात नहीं लिखनी है, एवरीथिंग should be correct, आपको फैक्ट्स डिस्क्लोज करना है। अगर आपके प्रोस्पेक्टस में कुछ भी गलत इंफॉर्मेशन गिवन था, कुछ भी ऐसा हुआ, तो इन that case यहाँ पर क्या हो जाएगा, this will be again considered to be a fraud, ठीक है। और बाकायदा ऐसा होता है, आप सीए इंटरमीडिएट लेवल पे आके पढ़ोगे, आज की डेट में जब मैं इंटर के लेक्चर्स ले रहा हूँ अभी आप ही के पैरेलल, तो उनको यही चैप्टर मैं पढ़ा रहा था और उसमें यही पॉइंट था कि क्रिमिनल लायबिलिटी आ जाता है और सिविल लायबिलिटी आ जाता है कंपनी और डायरेक्टर्स के ऊपर अगर आपके प्रोस्पेक्टस में कुछ भी इंफॉर्मेशन गलत गिवन हो। And where silence is itself equivalent to speech, और आपकी ड्यूटी थी आपको बोलनी चाहिए थी और आपने नहीं बोला तो फिर उसको फ्रॉड मान लिया जाएगा। तो ये पॉइंट आ जाता है when silence is fraud, when it is the duty of the person to speak but the person remains silent. So when is the it is the duty of the person, जब आप फिड्यूशरी रिलेशनशिप में हो, ट्रस्ट वाले रिलेशनशिप में, insurance, marriage, family settlement and share allotment, and last is when it is your duty to speak, basically when it was your speech, silence is equivalent to speech, and then in that case यहाँ पे आपका कॉन्ट्रैक्ट मतलब फ्रॉड, फ्रॉडुलेंट मान लिया जाएगा। अब मिसरिप्रेजेंटेशन के लिए अगर आप देखोगे तो मिसरिप्रेजेंटेशन जैसे मैंने आपको बताया, आप यही सब चीजें कर रहे हो बट आप किस तरह से कर रहे हो, this is done, uh, not intentionally, innocently आपसे ये वाला चीज हो गया। तो इंडियो, uh, मिसरिप्रेजेंटेशन को हम लोग फिर नेक्स्ट लेक्चर से कंटिन्यू करेंगे। अभी तक के सारे टॉपिक्स को हमने जितना कवर किया है उसको आप अच्छे से रिवाइज करना। So that's it for today's lecture then, take care, bye bye.
Bye sir.